है गाइस तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वाट इस E2, E3 and E4 in Boltaz AC Boltaz AC में E2, E3 and E4 क्या है तो गाइस आपका ज़्यदा टैम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस E2, this error code show up only when there is an issue with the indoor fan zero crushing detection तो गाइस ये error code केबल तभी दिखाई देता है जब indoor fan के zero crushing का पता लगाने में कोई समस्या हो तो गाइस आप E2 error code के वारे में समझ गए होंगे तो गाइस अब बात करते हैं E3 error code की तो गाइस ये error code केबल तभी दिखाई देता है जब indoor coil fault और sensor में कोई समस्या हो तो गाइस अब बात करते हैं E4 error code की तो गाइस इस error code show up only when there is an issue with the indoor ambient temperature sensor तो गाइस ये error code केबल तभी दिखाई देता है जब indoor previous temperature sensor के साथ कोई समस्या हो तो गाइस I hope so उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को like and share जरूर करें and comment box में जरूर बताएं तो गाइस चलते हैं फिर मिलते हैं next वीडियो के साथ